वेल्कम बैक स्टूडियल्ट। वेल्कम बैक स्टूडियल्ट। वेल्कम बैक स्टूडियल्ट। वेल्कम बैक स्टूडियल्ट। सिनेमा का एक महत्पोन हिस्ता होता है जब कैमरे की साहिता से शौट लिया जाता है। तो जो डैरेक्टर होता है वेल्माजेशन के टाइम पर कहता है के कि एक्शेन, ड्ョौल, कैमरा इसलिकार के जब बोलता है तो गैटा है कि केमरा शुरू करोände के शॉत होता है पूरा चैना कावर करने के पाद, वीडियोग्रफ़ीद करने के चैनल के शोर्ट कहते हैं। अब कैमरे को उठाकर करके दूसरी जगा ले जाता है और झाहिरा कि वहाँ पर शोर्ट बदल जाता है लेकिन कई पर ऐसा होता है कि एक इसीन में कई-कई शोड़े जाते हैं । तब जाके एक सीन बन पाता तो दूसरी तो एक ही दर्षए और भीचर में जा सकता है, यनि कि एक ही शौ्ट थीसे दर्षए में जा सकता है जैसे कि माली जो कैमरा को लेकर के एक्टरस के पीछे-पीछे चला जाए जैसे कि एक मूवी थी आपकी आई थी बीत में मैं हुना शारुक कान जी की मूवी थी वो उसमें क्या है कि एक हीरोईन जो है वो गाती है चले जैसे हवाय सनन सनन बारा जो गाना है बेटे अगर आपने कभी नोटिस किया हो तो पूरा कपूरा गाना जो था वो एक ही शॉर्ट में पूरा कपूरा किया गया है लड़की के पीछे-पीछे ही कैमरा भूंता है ऐसे एक पहले सीरियल आया करता था साथ भी कभी बहुत थी उसमें तुलसी विरानी जो थी तुलसी विरानी जो करेक्टर था श्मती रानी का ये जब कुछ चलती है अपनी पूरी फैमिली का इंट्रोडक्शन कराती है तो कैमरा इनके पीछे-पीछे चलता है वो भी पूरा वölकम करने के लिए आया हुआ है तो उसको जब फयार जाएका तो एक तरिकी से लौ शॉत होगा है इसी तरिकी से केमरे से पुरी दूरी पर रख करके फिल्मांगन किया जाता है तो एक पूरा ज्यादा एरिया कवर होता है फोटो में तो उससे एक्स्टीम लॉंग लेते हैं जिसमें पूरा का पूरा ओर येरिया कवर हो जाथा पूरा का पूरा सील हमारे फोटो में आ जाता है जब कैमरे के सामने किसी वस्त हुई अपाचर को इतना ज्यादा पास रग दिया जाता है कि परदी पर केमर वही दिखाई देता है और अगर हम किसी और की कही बात पर सुनने वाले के expressions को record करना चाहते हैं तो उसे close shot लेते हैं और इसे reaction shot कहा जाता है फिल्मों में आजकल अलग भाशा की फिल्मों को किसी अलग भाशा में dub करने का काम भी काफी तेजी से हो रहा है जैसे Hindi में बनी हुई फिल्में और बाशाओं में convert की जा रही है और बाशाओं की जो फिल्में उनको Hindi में लाया जा रहा है दबिंग कहना था है अब सिनेमा का तकनिकी पक्ष के बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं बेटे सिनेमेटोग्राफर यानि की कैमरा मेन कैमरा मेन और कैमरा के बिना फिल्म बन ही नहीं सकती है बीटा वो सारे के सारे काम जो की कैमरे की तक्नीकी से होती है जैसे की कैमरा स्टेंड फिल्म स्पीड, लेंस चुनाव फ्रेम कंपोजिशन camera कौन वगर है यह सारे के सारी काम स्किल हैं टेक्नीक्स हैं जो कि किसी भी camera man को जो कि film बनाने में मदद कर रहा है किसी director की इसको आने चाहिए इसके अलबाद अच्छे film आकन के लिए एक अच्छे और कुषल camera man की जरुवत पढ़ती है जो कि होना चाहिए, किसी भी producer, director के पास और साथ ही cameraman को ये भी पता होना चाहिए कि उसका director उससे क्या चाहता है, तो निर्देशक, cameraman और कला कारों के बीच में आपसी अच्छी आपसी समझ की जरुवत होती है, इसी वज़े से producer, directors होते हैं जल्दी से अपने cameraman चेंज नहीं करती है, एक ही cameraman के साथ काफी काफी time तक वो काम कर रही होते है cameraman को सहयता के लिए सहयोगी cameraman भी होती है, एक main cameraman होता है, उसके साथ इनकुछ assistant cameraman भी होती है आपने देखा होगा कई बार कई-कई camera लगकर के एक फिल्म को एक ही वीडियो को शूट कर रहे होती है, एक ही scene को शूट कर रहे होती है तो सभी cameraman के साथ अनेक दाइतों का भेहन करते हैं, सारी जिम मेतानियों के नहीं भातते हैं और निर्देश्यक और पटकथा की जिरूवत के ही साथ से द्रश्य की अनुसार cameraman को light की व्यवस्ता करने होती है अब lighting क्या होती है, लाइट व्यवस्ता क्या है, लाइट व्यवस्ता फिल्म तक्नीकी पक्ष का एक महत पूनंग होती है कैमरे में द्रश्यों को प्रभाव शाली धंग से बंद करने के लिए light व्यवस्ता का होना बहुत महत पून होता है कोई positive scene दिखाना है तो वहाँ पर light ज़्यादा होती है, negative scene दिखाना है तो light वहाँ पर कम होती है हर एक scene के अनुरूप light व्यवस्ता होनी जरूरी होती है और indoor shooting के लिए बड़े-बड़े power के बलकी जरूरत होती है और सूरज की रोश्णी अगर कम हो तो उपकरनों की साहता सी है फिर artificial light व्यवस्ता का इस्तेमाल किया जाता है बड़े-बड़े reflectors भी इस्तेमाल में लाई जाते है शूटिंग के दौरण अलग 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 का काश्रोतों का पयोग किया जाता है कैमरामैन की सूचना की अनुसार light व्यवस्ता का रहती है शूटिंग के दवरान कलाकरों के समबाद और अलग अलब धनीयों को धनी मुद्रित किया जाता है शूटिंग के समय बोले गए इस समबाद guide track के रूत में अध्वने मुदित किया जाती है इतने किसी guide track कहा जाता है जो shooting के time पर कोई भी जो कलाकार होता है जो dialogue बोल रहा होता है उन्हें guide track कहते है guide track के आधार पर बाद में जो shooting हुई होती है उस video के साथ में mix करके उसकी sound को mix किया जाता है actor की इसके बाद उसी tape का dubbing करकी जो बात हुई है जो dialogue बोले गए है उन्हें की dubbing करके सब्मंदित कलाकारों से recording studio में उनके होतों की हलचल के साथ match करके ध्वने मुदित किये जाते हैं उनको फिर ध्वने मुदित किया जाता है उनके साथ में और यहीं संबाद का sound track अंतिम प्रिंट में आता है जो last print आता है final print जो आता है वो यहीं आता है sound track का जो recording होकर के दोनों की चीज़ों को mixing की जाती है आगे अब बात आती है dubbing की तो संबादन की अंतिम रूप रेखा की अनुसार sound recording studio में हर एक कलाकार से उनके संबाद कहलवाई जाते है सारे के सारे संबाद जो होते हैं वो studio में आकर के सारे के सारे characters बोलते हैं और इस तरीके से उनको record किया जाता है इस पक्रिया को dubbing कहते है शूटिंग के समय record किये गए संबाद फिल्म में नहीं रखे जाते हैं बलकि उनने guide track की तरह रखा जाता है guide track को सुन करके original जो चाहिए होते है fundamental जो इसके लिए basic चाहिए होते हैं dialogue वो सारे record किये जाते हैं और बाद में प्रतियक द्रशे को फर्दे पर डाल कर एक एक द्रशे के अनुसार कलाकारों से संबाद सूटिंग के समय संबाद बोलने में अगर कहीं कोई कमी रह गई हो तो उचारण में अगर कहीं कोई कमी हो तो डबिंग के समय उसे सुधारने की उन्जाइश बनी रहती है सुधार भी लिया जाता है इसके बाद है sound effect डबिन के बाद sound effect का काम होता है बिटा समबाद के अलावा फिल्म की अनेक आवाजे होती है जैसे जीते पहन कर चलने की आवाज, बारिश की आवाज, कोट पहनने की आवाज, पशुपक्षियों की आवाजें इन सब की आवश्यक्ता होती है, इन सब को ही special sound effect कहा जाता है बिटे और निर्देशक की आवश्यक्ता नो, सार, निर्देशक को जैसी जरूरत होती है, उसी दिकेज़ाप्यो टेबल बनाते है कौन सी आवाज कहां पर लगी, कहां पर फिट होगी, उसके साबसी बनाते है और फिर अपनी जो शब्यंते की साथ में, वो विचार भी मश करके record करने की व्यवस्ता करते है असल में वो sound effect को जो है, वो विशे special effect डालने के लिए use करते हैं बिटा तो ये था आपका chapter number 5, जिसका नाम था cinema में camera का महत्वा या पिर cinema में camera की भूमिका इसके बाद आपका बिटा एक पार और रह गया है, उसको भी मैं करवा दूँगी आपके कुछ और आपका total Hindi cinema और उसका अधियन वाज़ो पीपर है complete हो जाएगा तो पूरा का पूरा syllabus आपका पूरी playlist मैंने बना दी है, आप लोग देख सकते हैं, पेपर में आपके अभी time है, उससे पहले आप लोग इसको चीटरा से देख लीजिए, कई कुछ doubt है तो आप लोग comment section में पूर्च लीजिए, आपको जरूर जवाब मिलेगा बिटे बहुत seriously बेटा पढ़ाई कीजिए, क्योंकि आप परिक्षाएं आपके बिल्कुल नजदीख है, कुछ doubt है तो comment section में आप अपना question छोड़ दीजिए, और बेटा channel अगर अभी तक subscribe नहीं किया है, तो up कर लीजिए, क्योंकि आपका फूरा का फूरा content आपको यहीं मिलेगा, और आपके अगले semester सा content भी आपको इस channel पर मिल जाया का time से ही, तो परिक्षाओं के लिए आपकी बेटा बहुत बहुत शुब काम नाए, have a great day ahead, जय हिन, जय भारत.